banana, एग, साथ में स्वीट पोटैटो। आज ये तीन चीज़ों से ख़ास एक रेसिपी बना रही हूँ जो बहुत हेल्दी है। अगर डाइट पे हो तब भी आप ले सकते हो। सुबह के breakfast के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। पूरा बॉडी के न्यूट्रिशन वैल्यू को कंप्लीट करते हैं। तो हेलो एवरीवन, चलिए पाँच मिनट के अंदर तैयार करते हैं आज का हमारा healthy Breakfast. यहाँ पे हमने 250 ग्राम लिया है स्वीट पोटैटो को उबाल के, यानी कि बॉईल किया हुआ, छील के अच्छे से हमने स्पून से मैश कर लिया है। अब एक दूसरे बोल में निकाल लेंगे चार से पाँच बड़ा चम्मच, दो बिल्कुल पके हुए केला लिया है। डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा काली नमक यानी कि ब्लैक सॉल्ट टू पिंच जितना, दो अंडा डालेंगे। दो केला डाल रही हूँ, उस हिसाब से दो अंडा जाएगा इसमें। अब एक फोक या फिर एक चम्मच के सहायता से अच्छे से मैश कर लेना है। फ्रेंड्स, क्योंकि हमें स्मूथ सा एक बैटर तैयार करना है तो हम मिक्सर के जार में करेंगे जिससे झटपट तैयार होंगे। एक मिक्सर के जार में हम डालेंगे ओट्स। तो यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम एक बड़ा कप हमने डाला है ओट्स। आधा बड़ा कप डाल रही हूँ सूजी। ओट्स और सूजी डालने से बहुत हेल्दी हो जाते हैं। ओट्स के जगह पे आप पूरा सूजी से बना सकते हो या फिर मैदा भी डाल सकते हो। अब मिक्सर जार को अच्छे से ब्लेंड करके इस तरीके से पाउडर फॉर्म में तैयार कर लिया है। अब बड़ा वाला मिक्सर जार लूँगी और उसमें जो केला और अंडा को मिक्स्ड किया था वो वाले बैटर को पहले डालेंगे। अब साथ में ही जो सूजी और ओट्स को हमने पीस लिया है वो भी ऊपर से डालूँगी। आधा कप दूध डाल रही हूँ, नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है। साथ में जिस बोल में हमने मिक्स किया था उसमें भी आधा कप जितना पानी डाल के वो वाले पानी भी डाल दिया है। अब अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, बिल्कुल स्मूथ सा एक बैटर तैयार करेंगे। तो लीजिए बैटर हमारा तैयार है, बोल में निकाल लेते हैं। कंसिस्टेंसी देख रहे हो आप, इतना रहना है, ना इससे गाढ़ा ना इससे पतला। दो चुटकी भर हम डालेंगे खाने वाला सोडा, यानी कि मीठा सोडा, इनो या फिर बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हो। एक छोटा चम्मच जितना नींबू के रस डाला सोडा को एक्टिव होने के लिए। नींबू के रस डालते ही सोडा में बहुत ज़्यादा बबल्स आने लगा, आपने देखा, और इससे ना अंदर से काफ़ी अच्छे से फूलते हैं। तो चलिए यहाँ पे एक पैन में थोड़ा सा घी डाला हमने, एक बड़ा चम्मच जितना घी डाला और छोटा-छोटा इस तरीके से pancake बनाएंगे। बिल्कुल छोटा-छोटा, आप चाहे तो इससे थोड़ा बड़ा बना सकते हो।
तो मैंने बिल्कुल छोटे छोटे साइज़ का बनाया है जिससे झटपट बन जाए और देखने में भी अच्छे लगे। एक साल के बच्चे से लेके बड़े तक हर कोई खा सकते हैं। आप डाइट पे हो, आपने देखा इसमें हमने कोई चीनी वगैरह नहीं मिलाया और ना ही इसमें मैदा डाला है। केला खुद में ही थोड़े से मीठे फल है और जो हमने स्वीट पोटैटो डाला है उससे ही अच्छा सा एक नेचुरल मीठेपन आ जाते हैं। बैटर को डालने से लेके कंप्लीट होने जितना पूरा स्लो फ्लेम पे रखना है जिससे कि अंदर से फूले। तो मैंने ढक के डेढ़ से दो मिनट जितना एक साइड पकाया है, अंदर से कितना फूला फूला बन रहे हैं आप देख रहे हो, कितना बबल्स आया है। तो लीजिए, दोनों तरफ़ अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। गैस का फ्लेम हाई कर देने से बाहर से कलर तो आ जाएँगे, लेकिन अंदर से कच्चेपन रह जाएँगे और फूलेंगे भी नहीं। तो इसलिए बिल्कुल स्लो स्लो फ्लेम पे रखते ही हमें इसे फ्राई कर लेना है दोनों। अब सेम इसी तरीके से जो आगे का बैटर है उससे भी बना लेंगे। तो दूसरे बैच हो जाने के बाद तीसरा बैच भी हमारा रेडी हो चुके हैं। ये देखिए, अब झटापट निकाल लेते हैं, कितना ज़्यादा अच्छा दिख रहे हैं। और खाने में टेस्ट इस pancake का कुछ कुछ तो मालपुआ और कुछ कुछ तो गुलगुला टाइप का मिक्स टेस्ट है जो बहुत अच्छा लगता है। तो निकाल लेते हैं। थोड़ा सा बैटर से हमने हार्ट शेप का बना लिया है और बिल्कुल छोटे छोटे से पैनकेक्स तैयार कर रही हूँ, जिसे गार्निश करने में आसानी होंगे और देखने में भी अच्छा लगता है। अब जो थोड़ा सा स्वीट पोटैटो को हमने मैश करके रखा था बोल में, उसमें अब डालेंगे दूध। एक बड़ा कप मलाईदार हमने दूध डाला। अब इसे कलरफुल करने के लिए यहाँ पे डालेंगे बीट रूट जूस, यानी कि चुकंदर का जूस निकाल के हाफ बड़े साइज़ का बीट रूट का रस पूरा निकाल के मैंने डाला। तो यहाँ पे आधा छोटा कप जितना है। जब दूध के अंदर इस तरीके से बीट रूट का जूस डाला तो आप देख सकते हो कलर पूरा चेंज होके पिंक पिंक सा कलर हो गए हैं। अब इसे बोल में निकालेंगे। इस स्वीट पोटैटो के अंदर आप चीनी ऐड कर सकते हो, आपको थोड़ा मीठा पसंद है तो। मैंने यहाँ पे चीनी को बिल्कुल स्किप किया है। pancake को साइड में से सजाया है। थोड़ा सा केला को राउंड राउंड स्लाइस में कट करके डाला। थोड़ा सा हमने तरबूज डाला है। आप टूटी फूटी या फिर ड्राई फ्रूट से भी सजा सकते हो। तो ये रहा हमारे आज का healthy Breakfast. ये था हमारा सुपर फ़ूड Breakfast. इसमें milk, banana, sweet potato, watermelon, साथ में है ओट्स। इसे खाते ही आप एकदम फिट एंड तरोताज़ा महसूस करेंगे।
तो झटपट बनाएं, इसे आप इंजॉय करें। सुबह के breakfast में ले सकते हो या फिर शाम के छोटे-छोटे भूख में दे सकते हो अपने बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आज के हमारे healthy breakfast, कमेंट करके ज़रूर बताएं और एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना। I hope आपको बहुत पसंद आए होंगे। अगर कुछ भी नहीं, इस तरीके से आप बना सकते हो पैनकेक्स, हनी के साथ एंजॉय कर सकते हो। ये पैनकेक बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, खाने में डिलीशियस है। पैनकेक्स को बना के आप फ्रिज में तीन से चार दिन स्टोर करके खा सकते हो या फिर बैटर को बना के आप रख सकते हो। जब भी खाना हो झटपट बैटर को निकाल के पैनकेक बना के आप खा सकते हो। तो जिससे समय का बहुत ही बचत होता है, कम टाइम के अंदर रेडी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको बाहर का अनहेल्दी खाना नहीं पसंद, घर का फ्रेश हेल्दी खाना पसंद है मेरी तरह, तो आप lovekitchen चैनल को कर सकते हो सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पे रोज़ाना आपको मिलेंगे हेल्दी, टेस्टी और यूनिक रेसिपीज़। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कोई रेसिपी में। Tata, bye bye, take care.